गोड़ेविंग बच्छों देसे संदोश्टेवास्तों एंड आयम अगेंग हीर डिस्कस सम्थिंग विडियो एक्चुली पहले मैं एडिटोरियल पढ़ाता था उसको बच्चों को बहुत उसका पेंटेट मिलता था बहुत सारी बच्चे मेरे से कहते थे इससरा आप एडिटोरियल रिगुलर पढ़ाएगा मैं फिर कहूंगा अभी लाकडाउन का समय है एक ऐसा समय जो हम और आप दोन इसे होते जब मैं अपनी सारी चीजें में और दुरुस्त कर लेता बच्चों के लिए इस बच्चों आपके पास भी इतना समय है जो भी चीजें आप चाहें इस लाकडाउन के दौरान आप अपनी राप कर सकते हैं जिन भी बच्चों के एक प्पाइश रही हो कि वह खाल सारी कमिया क्या कर सकते हो कूझ कर सकते हैं है तो फिर मैं एडिटोरियल बनाना में शुरू कर चुपा हूं 24 ऐप्रेंडिन है है वो मैंने finalize कर लिया है मैं सही कर लिया है बना लिया है कुश्च मैं करूँगा कल से उसे मैं upload करूँ ऐसे एक एक दिन का editorial में बना करके मैं आपको दोंगा अभी आप ये बताएं आपने से कितने बच्चे हैं जिने एडिटोरियल की importance पता है जो इस समस्ते कि अगर उन्हें पामन एरर त्यार करना है sentence improvement त्यार करना है या फिर उन्हें sentence fillers त्यार करना है इवन close taste, picky virus और comprehension के पैस्जर्स होते हैं इन सारी चीजों में editorial financial की तरह होता है राम बार की तरह होता है यानि यह ऐसा section होता है जिसके द्वारा आप अपनी कूरी English जो grammar के रूप में है इस सारी चीज़ें आप दुरुष्ट कर सकते हैं में इंसर मोडिफाई कर सकते हैं पढ़ियां बना मैं आपको एक बच्चे का बच्चे का एक्सांपल दे रहा उस बच्चे के नाम है नेतनीया फिर इस समय डली में मुखर्सी नगर में पैसे कि वो बच्चा मेरे से मिलने से पहले वो बच्चा एडिक्टोरियल्स होगर पड़ता था और वो इतना बढ़ियां अलेरी था देखे मैं कभी उसका श्टे नहीं लेना चाहूंगो ठीक है कि वो ऐसा बच्चा था जो मेरे से मिलने से पहले ही बहुत कुछ चीज़ें जान पना था मैं इसलिए आपको उता रहा हूं क्योंकि वो बच्चा अपनी रूम पर उसके नुसाथ आठ बच्चों को एडिटोरियल पढ़ाता था मजाक नहीं आप सोच के देखें मुझे और प्लास उसकी पता है उस समय कौन से थी दियसी फश्टियर मैंकोडी का बच्चा जो जीनियस है और आगे रहेगा भी मेरे लाइफ के सबसे एस पॉर ग्रैमर जहां तक की बात है वरणपावर के रूप में भी वो बच्चा बेश्ट है मेरी लाइफ तो उससे मैंने ये भी समझा कि अगर एक बच्चा चाहिए अगर वो एडिटोरियल को अच्छे से पढ सबसे अच्छा तरीका है एडिटोरियल करते हैं तो आपके दिमाग में बैठ जाओं याद हो जाओं और एडिटोरियल के और खास बहुत सारी वर्स वो एडिटोरियल रिपीट करते रहे हैं तो माली जी आज आपने जाना कि डेक्ट्रिमेंठल कोई वर्ड होता है जिसके सब्सक्राइब होता है तो कल अगर फिर से एडिटोरियल में आप पढ़ेंगे ना तो आपको कहीं कहीं 50 60 70 पर्शन वो आपके जिहन में रहेगा आपको याद आज तो मैं चाहता हूं आप एचीज समझें और आगे अगर कुरी कहीं भी आपना देखे जातर टीचर्स को मै जो बच्चे पढ़ना सीखना चाहते जो उसका इस्ट्रक्चर यूस करना चाहते है जैसे कहीं माली जी कहीं ऐसे लिखा है यह वांटेट टो एब डेलिवर्ट टो टो वो जो टीचर्स आपके कॉंसेट पढ़ाते हैं वह आपको यह नहीं समझा सकते हैं ऐसा क्यों हो यह म हर एक कमी बच्चों आप एडिट्रोड के द्वाला दूर कर सकते हैं जो भी पढ़ना चाहते हैं बच्चे वो जरूर अपनी राय दे प्याव इस सेक्सर्ण चलाना सही रहेगा क्या आगे आप इसमें अपना इंट्रस्ट शो कर सकते हैं और और आप दूसरे बच्चों को भी इसमें जोर सकतें ताकि टीचर को भी कहीं लगी कि हाँ जादा जादा बच्चे उससे क्या हो रहे हैं जुर रहे हैं क्योंकि वो बहतर करगा है अपनी राय जरूर देजेगा मैं चाहूंगा आप इसे बहतर करने की कोशिश करें थैंक्यों